Hello guys, myself Shubham Agarwal from team Ashish. तो अब अपन आ गए अपना next vitamin, vitamin B two. इसका क्या नाम होता है? राइबोफ्लेविन, ठीक है। सबके कॉमन नाम आपको पता होने चाहिए। इसका क्या नाम होता है? राइबोफ्लेविन, ठीक है। वही orientation, structure, active form, biochemical function, deficiency, manifestation, sources and RDA, ठीक है। अब इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं हर वीडियो में आपको ये भी बताते रहता हूँ साथ साथ में कि इंपॉर्टेंट क्या है, ठीक है। तो इसमें भी वही इंपॉर्टेंट है जो विटामिन बी वन में था। इसका एक्टिव फॉर्म कौन सा कोएंजाइम है और उसके फंक्शंस क्या क्या है, ठीक है। वही रिएक्शंस अपन को ध्यान रखनी है, ठीक है। डेफिशिएंसी, मैनिफेस्टेशन और वो सब कॉमन है, वो आपको वैसे भी पता होंगे। स्ट्रक्चर ध्यान नहीं रखना है, पर सबसे पहले स्ट्रक्चर की बात करें अगर अपन, तो अपन कुछ भी छोड़ते नहीं है, पर ध्यान जो रखना है वो मैं आपको इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, ठीक है। तो विटामिन बी टू की अगर हिस्ट्री की मैं बात करूँ तो ये सबसे पहला बी कॉम्प्लेक्स विटामिन है जो कि आइसोलेट किया गया था प्योर स्टेट के अंदर, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें क्या होता है, डाईमिथाइल आइसो एलोजेनिन रिंग होती है, आइसो एलोक्साजीन रिंग होती है इसके अंदर, जो कि राइबिटॉल से अटैच्ड होती है, ठीक है। राइबिटॉल से ये रिंग अटैच्ड होती है, ठीक है। कौन सी रिंग होती है? Dimethyl iso alloxazine ring to which ribitol is attached. अब इसका एक्टिव फॉर्म कौन सा होता है, वही इंपॉर्टेंट बात है अपने पास कि इसका जो एक्टिव फॉर्म होता है, एक्टिव कोएंजाइम फॉर्म जो इसका होता है वो होता है, दो एंजाइम फॉर्म्स होते हैं इसके, एफ एम एन और एफ ए डी, ठीक है। एफ एम एन की क्या फुल फॉर्म है? फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड, और एफ ए डी का मतलब क्या है? फ्लेविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, आपको पता ही है, ठीक है, फ्लेविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो ये कैसे बनता है, जैसे ये राइबोफ्लेविन था, अपना जो केमिकल स्ट्रक्चर था डाइमिथाइल आइसोएलोक्साजीन से राइबिटॉल अटैच था, तो ये राइबोफ्लेविन से सबसे पहले बनता है एफ एम एन और उसके बाद बनता है एफ ए डी, ठीक है। और ये दोनों इसके कोएंजाइम फॉर्म्स है। इसकी वही इंपॉर्टेंट बात, कोएंजाइम फंक्शन आता है आपका विटामिन, तो एफ एम एन और एफ ए डी डिपेंडेंट रिएक्शंस कौन कौन सी है, कौन कौन से रिएक्शंस है वो अपन देखते हैं, ठीक है। तो ये कैसे बनता है एफ एम एन और एफ ए डी, तो इसके लिए एंजाइम होता है फ्लेवोकाइनेस, जिससे ये एफ एम एन बनता है, ए टी पी की रिक्वायरमेंट होती है। और एफ एम एन से एफ ए डी बनने के लिए कौन सा रिएक्शन एंजाइम होता है, एफ ए डी सिंथेस, ठीक है। और इसमें भी ए टी पी की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो ये दो कोएंजाइम्स बन गए, ठीक है। और एंजाइम्स कंटेनिंग राइबोफ्लेविन उनको अपन बोलते हैं फ्लेवोप्रोटीन्स, ठीक है, उनको अपन फ्लेवोप्रोटीन्स भी बोलते हैं। और ये एफ ए डी वाली बात तो आपको अच्छे से पता होगी। ये क्या करता है एफ ए डी, ये दो हाइड्रोजन एक्सेप्ट करता है और क्या बना लेता है, एफ ए डी एच टू। और ये F A D H two E T C में जाके कितनी ए टी पी देता है, कितनी, वन पॉइंट फाइव। और एन ए डी एच कितनी देता है, टू पॉइंट फाइव, ठीक है। ये अपन ने अच्छे से देखा हुआ है, ठीक है। तो अब अपन बायोकेमिकल रिएक्शंस पे आ जाते हैं इनकी, ठीक है। तो बायोकेमिकल रिएक्शन में सबसे पहले अपन देखते हैं एफ ए डी डिपेंडेंट एंजाइम्स, ठीक है, या फिर नहीं एफ ए डी रहने दो। सबसे पहले अपन देखते हैं F M N dependent enzymes, ठीक है। एफ एम एन के छो कम है इसलिए एफ एम एन पहले देखते हैं, ठीक है। तो F M N dependent enzymes एक तो अपन को पता हुआ, ई टी सी में कहीं एफ एम एन आया था क्या? कौन सा? कॉम्प्लेक्स वन, उसका क्या नाम था? N A D H dehydrogenase complex, ठीक है। कैसे इलेक्ट्रॉन चल रहे थे उसके अंदर फटाफट बता दो। एन ए डी प्लस से कहाँ जा रहे थे इलेक्ट्रॉन? सबसे पहले एफ एम एन से, फिर कोएंजाइम क्यू, और ऐसे करके इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो रहे थे अपना। तो ई टी सी का एक तो अपन को याद हो गया कॉम्प्लेक्स वन वाला, ठीक है। कॉम्प्लेक्स वन वाला में एफ एम एन का रोल है, और इसका रोल होता है एक अमीनो एसिड ऑक्सीडेशन के अंदर। अमीनो एसिड ऑक्सीडेशन के अंदर एफ एम एन रिड्यूस हो जाता है। इसमें कौन कौन से enzymes? L amino acid oxidase और मोनोअमीन ऑक्सीडेज, ठीक है। तो ये इसके एफ एम एन के फंक्शंस हो गए। ये ध्यान रखना कि ये एल अमीनो एसिड ऑक्सीडेज है, ठीक है। अभी मैं एफ ए डी बताऊंगा उसमें डी अमीनो एसिड ऑक्सीडेज आएगा, ठीक है। तो ये एफ एम एन वाले। अब दूसरा अपन देखते हैं F A D dependent enzymes, तो वो काफ़ी आपको अच्छे से याद भी आएंगे। ये वीडियो देखने के बाद अच्छे से लिंक भी करना और अच्छे से सोचना भी कि कहाँ कहाँ आए थे कि नहीं भी आए थे ये, ठीक है। तो F A D dependent enzymes क्या करेंगे? एफ ए डी से दो हाइड्रोजन एक्सेप्ट करके F A D H two और one point five A T P, ये बात तो अपन को पता ही है, ठीक है। एक एक करके चलते हैं। क्रेब साइकिल में कहाँ आया था? सक्सीनेट से फ्यूमरेट बन रहा था, याद आया? F A D H two बन रहा निकल रहा था और वो one point five A T P दे रहा था ई टी सी साइकिल में जाके। कौन सा एंजाइम था? सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेस, ठीक है। और कोई था ई टी सी में? अल्फा कीटोग्लूटरेट से सक्सीनाइल कोएंजाइम है, ठीक है, उसमें भी था। कौन सा एंजाइम था? अल्फा कीटोग्लूटरेट डीहाइड्रोजनेस। अब पिछली वीडियो में ही मैंने आपको बताया था, एक पाइरुवेट डीहाइड्रोजनेस और एक अल्फा कीटोग्लूटरेट डीहाइड्रोजनेस, ये दोनों मल्टी एंजाइम कॉम्प्लेक्स है। इसमें पांच कोएंजाइम लगेंगे टोटल। कौन कौन से लगेंगे? लाइन से गिनते जाओ। बी वन का active form T P P, B two का एक्टिव फॉर्म अपन अभी पढ़ रहे हैं F A D, B three का active form N A D niacin, ठीक है, बी फाइव का कोएंजाइम ए और पांचवा लाइपोइक एसिड। ये पांच कोएंजाइम जहाँ जहाँ भी ये आएंगे ये ये डिस्कस करेंगे अपन। ये दो रिएक्शंस की बात करेंगे। तो तीसरी उसकी बात कर लेते हैं पी डी एच की। तो पाइरुवेट से क्या बनता है? Acetyl coenzyme A by P D H. मैं साथ साथ याद भी करा रहा हूँ आपको, ठीक है। ये दो क्रेब साइकिल की हो गई, एक पी डी एच की हो गई, ये याद हो गया, ठीक है। उसके बाद और अपन देखते हैं न्यूक्लियोटाइड मेटाबॉलिज्म में कहीं देखा था, जेंथीन से यूरिक एसिड बन रहा था बाय कौन सा एंजाइम था? एंजाइम याद करो फटाफट, कौन सा था? जेंथीन ऑक्सीडेज, ठीक है, चार हो गई। दूसरा ईटीसी में कॉम्प्लेक्स टू जो था उसका क्या नाम था, नाम ही क्या था उसका, सक्सीनेट डीहाइड्रोजनेस, ठीक है। और सक्सीनेट डीहाइड्रोजनेस क्या कर रहा है, सक्सीनेट से फ्यूमरेट, तो ये भी एफ ए डी बन गया। कॉम्प्लेक्स वन वाला क्या करवा रहा था, एफ एम एन डिपेंडेंट था वो, और ये कॉम्प्लेक्स टू क्या है, एफ ए डी डिपेंडेंट है। मैंने आपको बताया था एफ एम एन क्या करवा रहा था, एल अमीनो एसिड ऑक्सीडेज, तो इसमें जो आएगा वो डी अमीनो एसिड ऑक्सीडेज, ठीक है। साथ साथ याद भी करवा दूंगा मैं आपको यहाँ पे, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और एक और ध्यान रख सकते हैं, फैट मेटाबॉलिज्म में एसाइल कोएंजाइम है डीहाइड्रोजनेस, ठीक है। इतने भी याद है तो बहुत सफिशिएंट है, ठीक है। तो ये अपन ने कोएंजाइम फंक्शन, बायोकेमिकल फंक्शंस इसके डिस्कस किए। अगर डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशंस की बात करूँ तो सबने नीट में ही पढ़ा है, डेफिशिएंसी से क्या होता है, विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन की डेफिशिएंसी से क्या मैनिफेस्टेशंस आते हैं, ठीक है। तो नेचुरल इसकी डेफिशिएंसी तो अनकॉमन होती है, ठीक है, नेचुरल डेफिशिएंसी नहीं होती इसकी। क्यों? क्योंकि ये जो होता है ये सिंथेसाइज होता है बाय इंटेस्टाइनल फ्लोरा, इंटेस्टाइन में जो बैक्टीरिया है वो इसको सिंथेसाइज करते हैं, तो नेचुरली इसकी डेफिशिएंसी नहीं देखने को मिलती। फिर भी अगर डेफिशिएंसी हो गई है तो क्या क्या फीचर्स आएंगे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके स्टैंडर्ड टर्म्स याद रखना है। ग्लोसाइटिस, ग्लोसाइटिस मतलब इसमें जो टंग हो जाती है उसका इन्फ्लेमेशन हो जाता है, और कौन सी कलर दिखती है, मेजेंटा कलर्ड टंग, ठीक है। ये स्टैंडर्ड टर्म्स अपन को याद रखने पड़ेंगे। उसके बाद ग्लोसाइटिस के बाद चीलियोसिस, चीलियोसिस में क्या हो जाता है, लिप जो होती है उसका फिशर, फिशरिंग ऑफ लिप्स हो जाती है, ठीक है, फिशर्ड हो जाती है लिप्स, ठीक है। उसके बाद और क्या होगा, एंगुलर स्टोमेटाइटिस, एंगुलर स्टोमेटाइटिस नाम से ही पता चल रहा है क्या होगा, इन्फ्लेश इन्फ्लेमेशन कहाँ पे, at corners of mouth, corners of mouth. जहाँ पे भी आइटिस वर्ड आता है ना उसका मतलब इन्फ्लेमेशन कहीं ना कहीं हो रहा है, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना, वैसे आपको पता ही होगी, ठीक है। और क्या होता है इसमें, सरकम ओरल, सरकम कॉर्नियल वस्कुलराइजेशन हो जाता है, ये अगर ध्यान नहीं भी रहे तो भी कोई बात नहीं। और क्या डेफिशिएंसी मैनिफेस्टेशन, ये क्या करता है, ये इंटरफेयर करता है with iron metabolism, iron absorption के साथ, क्योंकि ये इंटरवेशन कर इंटरफेयर करता है इसलिए इसकी डेफिशिएंसी से होता है नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक अनीमिया, ठीक है। तो मेन बात अपन को क्या ध्यान रखनी है कि ग्लोसाइटिस होगा, मेजेंटा कलर टंग होगी, चिलियोसिस, लिप की फिशरिंग और एंगुलर स्टोमेटाइटिस, ये तीन इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है। सरकम कॉर्नियल वस्कुलराइजेशन होता है और इंटरफेयर करता है आयरन मेटाबॉलिज्म में, इसलिए नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक अनीमिया होता है। और इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, irregular ridges on nails. Nails वाला ये सिस्टम रहने दो, पर मैं फिर भी बता रहा हूँ क्योंकि ये लिखा हुआ है बुक्स के अंदर इसलिए, पर नहीं याद रहे तो कोई नहीं पूछेगा, ठीक है। इरेगुलर रिजेस इन नेल्स, ठीक है। फिर अब इसके सोर्सेज की बात कर लेते हैं। ये सोर्सेज और ये मैंने लास्ट में इसलिए लिखे क्योंकि जो मेन मेन है वो पहले पता चल जाए आपको, ठीक है। सोर्स जो होते हैं इसके क्या होते हैं, लीवर, ठीक है, ड्राइड ईस्ट, और क्या हो सकता है, एग, मिल्क, ये बहुत रिच सोर्स होते हैं, ठीक है। इन्हों में विटामिन बी टू बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट होता है। इसके अलावा और सोर्सेज की बात करें तो फिश हो गई, होल सीरियल्स होगा, ये भी होल सीरियल्स अपन ने पिछली वीडियो में भी देखा था, बी वन भी होल सीरियल्स में एल्यूरोन लेयर में, ठीक है, ये भी होल सीरियल्स, लेग्यूम्स और green leafy vegetables, green leafy vegetables के अंदर भी प्रेजेंट होता है, ठीक है, ये भी इसके गुड सोर्सेज है। आर डी ए की बात अगर अपन करें रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस की, तो ये इसकी आर डी ए अप्रॉक्सीमेटली इसकी भी 1.5 मिलीग्राम पर डे होती है। विटामिन बी वन की भी कितनी थी, 1 टू 1.5, वो भी किस पे डिपेंड कर रहा था, कार्बोहाइड्रेट डाइट पे, ठीक है, कैलोरी इंटेक पे डिपेंड कर रहा था। ये भी क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट डाइट पे डिपेंड करता है, concern mainly with the metabolism of carbohydrate, so it is also related to calorie intake. अगर कैलोरी ज़्यादा लोगे तो इसकी भी रिक्वायरमेंट बढ़ती जाएगी, ठीक है। और प्रेगनेंसी, लैक्टेशन और ओल्ड एज के अंदर 1.5 तो ये नॉर्मल अपने लिए सबके लिए है, ठीक है, तो उनके अंदर point two to point four milligram और जोड़ दो, ठीक है, तो 1.5 तो नहीं तो 2 मिलीग्राम मान के चलो, ठीक है। पर अपन को ध्यान स्टैंडर्ड वैल्यू रखनी है, प्रेगनेंसी में और लैक्टेशन में रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, इसलिए उनमें थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो विटामिन बी टू में भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या आएगा आपके, आएगा तो क्वेश्चन अलग से विटामिन बी टू का कोई नहीं आएगा, क्वेश्चन ये आएगा कि इसके एक्टिव कोएंजाइम कौन कौन से हैं, एक्टिव फॉर्म कौन सा है, तो कौन सा है, एफ एम एन और एफ ए डी, और उसके फंक्शंस उससे रिलेटेड ये रिएक्शंस जो है ये most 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 important F A D और एफ एम एन की रिएक्शंस, ठीक है। तो जो जो इंपॉर्टेंट है वो हर वीडियो में मैं बता रहा हूँ, उस पर ज़्यादा फोकस करें और बाकी हर चीज़ों भी आपको शौक है तो अच्छे से पढ़े। अपन सब चीज़ें कवर कर रहे हैं यहाँ पे। तो विटामिन बी टू भी यहाँ पे समाप्त होता है और अब अपन बढ़ेंगे अपना next vitamin, vitamin B three niacin, जो कि most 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 important vitamin है, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।